सो फर्स्ट हम लोग को एक नया प्रोजेक्ट करना पड़ेगा। तो नया प्रोजेक्ट हम यहाँ पे दिखा रहे हैं। यहाँ पे पहले हम लोग पाथ कॉपी किए, फिर उसके बाद पाथ यहाँ पे पेस्ट कर दिए। और यहाँ पे हम लोग आज वायर रिमूवल करने वाले हैं, तो wire removal three zero one create project. अब फाइल इंपोर्ट मीडिया, हम लोग का फुटेज यहाँ पे रहा, तो लिंक कॉपी किए, पेस्ट यहाँ पे लेके ओपन। अब ये हो गया हम लोग का फुटेज। अब हम लोग को सेशंस क्रिएट करना है, तो न्यू सेशंस, यहाँ पे Wire Removal हम लोग यहाँ पे पेंट करेंगे, तो पेंट। बाकी यहाँ पे कुछ चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है, अकॉर्डिंग टू the footage यहाँ पे हर चीज़ ले लेगा। तो ओके, ये हम लोग का शॉट। तो ये शॉट में हम लोग का स्कोप है कि इस वायर को रिमूव करना है, और ये अराउंड फिफ्टी फ्रेम का फुटेज है। तो ये actually quite a lot of work है इस, क्योंकि इसको हम लोग सीक्वेंस पेंट करेंगे। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, इसका हम लोग पूरा नहीं दिखाएंगे actually. I will show around five frames, वो भी स्पीड अप करके, क्योंकि ये एग्जैक्टली बहुत सारी डिटेल्स है, बहुत कुछ इधर उधर जा रहा है, तो we have to take time and complete the shot. अगर ये पूरा शॉट अगर करने को मिले तो अप्रॉक्स में को वन एंड हाफ डे में कंप्लीट कर सकेंगे, या फिर उससे कम समथिंग। तो पहले हम लोग को ट्रैक करना पड़ेगा, तो रोटो पे जाके उसके बाद लेयर ले लिए। अब इसको यहाँ पे ये वाला एरिया हम लोग ट्रैक करेंगे एक्चुअली, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा वायर्स है तो थोड़ा डिस्टर्बेंस क्रिएट कर सकते हैं ट्रैक के लिए। और इसमें सिर्फ थोड़ा बहुत कैमरा मूवमेंट ही है, कुछ मेजर कैरेक्टर मूवमेंट या कुछ नहीं है, तो it will be easy. So basically I am tracking this one, control T for track. यहाँ पे हम लोग चेक कर लेंगे, लेयर हम लोग का ये वाला सिलेक्टेड है, यहाँ पे हम लोग स्टेबलाइजेशन ऑन कर लेंगे और यहाँ पे हम लोग इसको ट्रैक करेंगे।
तो I guess this much is enough. Sixty nine हो गया है, बस इसको सेवेंटी कर ले। सिक्सटी नाइन कहीं और अच्छा लगता है, यहाँ पे नहीं। Okay cool. तो यहाँ पे हम लोग फ्रेम रेंज को सेवेंटी करेंगे, हम लोग दस फ्रेम के अंदर वर्क करेंगे सिर्फ आज। इस लेयर को कॉपी करेंगे, पेंट पे जाके ऑब्जेक्ट लिस्ट पे पेस्ट कर लेंगे। यहाँ पे इसको सिलेक्ट, स्टेबलाइजेशन ऑन। अब करेंगे हम लोग एक सीक्वेंस पेंट। यहाँ पे हम लोग सिलेक्ट कर लिए, स्टेबलाइजेशन ऑन है, यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टेबलाइजेशन फुल है। तो अब हम लोग का क्या काम है, हम लोग क्लोन टूल पे आए और यहाँ पे आके हम लोग को फर्स्ट थिंग है सोर्स मैच मूव। इसका क्या काम है हम आपको दिखाएंगे, क्या काम होता है इसका, क्या काम नहीं होता। तो फर्स्ट हम लोग यहाँ पे इसको ऑन करके देखेंगे। तो यहाँ पे हम लोग सिक्सटी थ्री फ्रेम पे हैं, लेकिन हम लोग को रेफरेंस फ्रेम जो लेना है वो सिक्सटी फोर का है। तो अभी हम लोग कैप्स लॉक दबा के इसको रेफरेंस फ्रेम में चेक करेंगे, that is sixty four. तो अभी आप देख सकते हैं कि प्लेट्स एकदम मैच्ड है। अभी हम लोग सोर्स मैच मूव नहीं करेंगे। तो ये देखिए डिफरेंस। हम मेन हम लोग को बताना होगा कि इस लेयर का जो हम लोग का ट्रैक है वो हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो वो चीज़ हम लोग को बताने के लिए यहाँ पे हम लोग को क्लिक करना होता है। तो let's go to the first frame. अब हम लोग स्टार्ट करेंगे सीक्वेंस पेंट। तो पहले हम लोग को देखना है कि इस एरिया पे कौन सा फ्रेम पे ये एरिया क्लीन है। तो let's check. हम लोग को अप्रॉक्स फिफ्टी सिक्स पे यहाँ पे ये एरिया पूरा क्लीन दिख रहा है। तो हम लोग फर्स्ट फ्रेम पे जाएंगे, यहाँ पे फिफ्टी सिक्स लिखेंगे, ये हम लोग का रेफरेंस फ्रेम हो गया। यहाँ पे इनपुट आउटपुट का हम लोग आपको बाद में बताएंगे। अब हम लोग को चेक करना है, तो हम लोग पहले कैप्स लॉक दबा के एक्चुअली चेक करते हैं। फर्स्ट थिंग ये है स्टीरियो कन्वर्शन। हम लोग अगर कभी left plate right plate match करवाने के लिए जो स्टीरियो कन्वर्शन होता है, तो ये चीज़ उन लोग के लिए बहुत काम आता है। ये हम लोग यूज़ नहीं करेंगे एक्चुअली, हम लोग बेसिकली यूज़ करेंगे वर्टिकल स्प्लिट। यहाँ पे जैसे देख सकते हैं ये वाला हम लोग का फर्स्ट फ्रेम है फिफ्टी, और ये वाला हम लोग हो जाएगा हम लोग का रेफरेंस फ्रेम। यहाँ पे आप देख सकते हैं डिफरेंस, और सेम थिंग यहाँ पे आप अप एंड डाउन वाला देख सकते हैं।
तो हम बेसिकली अभी ये यूज़ करेंगे क्योंकि मेरे को चेक करना पड़ेगा कि सब रॉक स्टेबल है कि नहीं। अगर मैं बैकग्राउंड इधर उधर होगा तो मेरे को दिक्कत हो जाएगा। ये हम लोग ओपेसिटी ओपेसिटी में देख सकते हैं। तो हम अप्रॉक्स इतना तक ही रखेंगे। Okay, fifty six frame range, okay all done. यहाँ पे हम लोग को पूरा एक क्लीन मिल जाएगा फ्रेम, तो इसमें हम लोग यहाँ पे पेंट कर सकते हैं इजीली। हम लोग ओपन ब्रैकेट और बड़ा ब्रैकेट और छोटा ब्रैकेट से ये चीज़ बड़ा और छोटा करते हैं। तो now it's time to paint. यहाँ पे ओपेसिटी हंड्रेड है, तो जस्ट हम लोग यहाँ पे इसको अब बस थोड़ा थोड़ा करके पेंट करना है। तो फर्स्ट फ्रेम is done. अभी सेकंड फ्रेम का बारी है। सेकंड फ्रेम में फिर से आ गया, तो हम लोग इसको फिर से फिफ्टी सिक्स पे वो चीज़ फिर से पेंट आउट कर सकते हैं, क्यों क्योंकि यहाँ पे हम लोग को इजीली दिखाई दे रहा है कि हम लोग के पास सोर्सेस है, तो there won't be a big issue. One two press करके हम लोग देख सकते हैं कि क्या इनपुट आउटपुट है। तो स्टेबलाइजेशन ऑफ कर दिए अभी, बस हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे। तो एज you can see यहाँ पे पूरा कम्प्लीटली वायर्ड रिमूव्ड है। अब कुछ ऑप्शंस जो आपको दिखाने वाले हैं, यहाँ पे इनपुट आउटपुट है। तो मान लीजिए मेरे को इस फ्रेम में I need to paint, but मेरे को इसके पास सोर्स नहीं है और इसका यहाँ पे हम ऑलरेडी कर चुके हैं, तो how I can do that. आप बोलेंगे कि जस्ट हम वहाँ पे वो जो फ्रेम रेंज है उसको यहाँ पे लिख के I can do it, done.
अभी जब हम लोग यहाँ पे चेक करेंगे तो यहाँ पे करने से आराम से हो जाएगा। और यहाँ पे अगर ये इनपुट है एज इन ये हम लोग का जो इनपुट है वो, अगर हम लोग इसको आउटपुट में क्लिक करेंगे तो हम लोग जहाँ पे पेंटेड एरिया हो जाता है वो एरिया पूरा क्लीन हो जाता है। मतलब कि जो पेंटेड प्लेट्स है वो हम लोग को आउटपुट पे शो करता है और जो इनपुट है वो ओरिजिनल प्लेट्स है। I hope you understood. Output मतलब जो हम लोग पेंट कर चुके हैं, इनपुट मतलब जो ओरिजिनल प्लेट्स है। फिर उसके बाद आता है आपका रिलेटिव। रिलेटिव होता है, मान लीजिए आपको और एक फ्रेम आगे जाना है तो यहाँ पे देखिए सेम पोजीशन पे आपका ये वाला फ्रेम भी आगे चला गया, या फिर आपको पीछे जाना है तो ये भी पीछे चला जाएगा। अभी यहाँ पे पीछे नहीं जाएगा क्योंकि यहाँ पे लास्ट फिफ्टी रेंज है, हम एकदम मिडिल पे जा रहे हैं। तो मान लीजिए हम अभी सिक्सटी टू में है, यहाँ पे मेरा फिफ्टी एट ये किया हुआ है, आपको यहाँ पे सिक्सटी टू ही देते हैं। तो सिक्सटी टू फ्रेम पे है, सिक्सटी टू यहाँ पे भी है। अब हम आगे जाएंगे तो ये भी आगे जाएगा, हम अगर पीछे जाएंगे तो ये भी पीछे जाएगा। सेम वे पे अब मान लीजिए आप सिक्सटी थ्री पे रेफरेंस फ्रेम ले रहे हैं तो हम जब आगे जाएंगे तो ये भी आगे जाएगा, सेम पीछे भी आगे जाएगा। अगर हम लोग रिलेटिव ऑफ कर लेंगे तो यही same frame range, frame number आपको पूरा शॉर्ट चलेगा। वो आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा कि मेरे को आगे जाना है या फिर कौन सा फ्रेम पे जाना है। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। हम यहाँ यहाँ पे आपको दिखाया कि कैसे करके सीक्वेंस पेंट करते हैं। उसके बाद हम ये फुटेज पूरा कंप्लीट करेंगे, आपको आउटपुट दिखाएंगे इसका, ताकि आपको एक अच्छा नॉलेज बढ़े। बाकी इसके बाद धीरे धीरे करके I will show कि कैसे करके हम लोग ये रिमूव कर सकते हैं और भी बहुत सारी चीज़ हम धीरे धीरे दिखाएंगे।